हेलो कैंसर, कैंसर यानी कर्क राशि। नमस्ते, मैं सुरेश गौड़ स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने ट्रिपल एस हिंदी टैरो पर। तो फ्रेंड्स, आज हम लव रीडिंग करेंगे जो 8 DECEMBER से 15 DECEMBER तक वीकली यानी साप्ताहिक रीडिंग होगी। और ये एक जनरल रीडिंग है, जैसा कि आप जानते हैं, जिस पर जितनी रेजोनेट होती है आप उसे एक्सेप्ट कर सकते हैं, बाकी अपने फ्रेंड्स और दोस्तों के लिए पास कीजिए। तो इसमें हम देखेंगे कि कैंसर आपके पार्टनर आपके लिए क्या फीलिंग रखते हैं और वो आपसे क्या चाहते हैं। फिर हम देखेंगे कि आप अपने पार्टनर के लिए क्या फीलिंग रखते हैं और आप उनसे क्या चाहते हैं। फिर लास्ट में हम देखेंगे कि इस रिश्ते का एक दूसरे के लिए आउटकम क्या रहता है। तो चलिए देख लेते हैं कि यूनिवर्स जी क्या गाइड कर रहे हैं या इसमें आपकी एनर्जी और आपके पार्टनर की एनर्जी कैसी रहने वाली है। तो फ्रेंड्स, मैं कई दिन से बीमार चल रही थी, तो मैं हॉस्पिटलाइज थी, इसलिए मैं तीन चार दिन तक वीडियो नहीं बना पाई, उसके लिए सो सॉरी। ये आपके पार्टनर की एनर्जी, आप वो कैसा आपके लिए फील कर रहे हैं, वो आपसे क्या चाहते हैं। फिर देखते हैं आप उनके लिए क्या फील कर रहे हैं, आप उनसे क्या चाहते हैं और इस रिश्ते का आउटकम कैसा रहने वाला है। आपके पार्टनर आपके लिए क्या फील कर रहे हैं। कैंसर, कहीं ना कहीं लग रहा है कि आपके पार्टनर आजकल आपके लिए कुछ अच्छा फील नहीं कर रहे हैं। वो आपसे परेशान हैं, आपसे दुखी हैं, वो आप कहीं ना कहीं लग रहा है कि आपके बीच में लड़ाई चली हुई है, कोई ना कोई द्वंद्व युद्ध चला हुआ है। या तो आपस में आपकी लड़ाई चली हुई है या आप मेंटली डिस्टर्ब हैं, परेशान हैं, आपके मन में द्वंद्व युद्ध चल रहा है, आप कंफ्यूजन में हैं, आप कंफ्यूज्ड हैं, आप अपनी दिक्कतों से बाहर नहीं निकल रहे हैं, जिनसे आपको बाहर निकलने की ज़रूरत है। और प्लीज़ आप इन दिनों घर से बाहर मत निकलिए, उनके साथ झगड़ा मत कीजिए, तू तू मैं मैं मत कीजिए, नहीं तो अगर आप ऐसा करते हैं तो आप की लड़ाई एक बढ़ सकती है। इसमें इतनी हो सकती है कि आप फिजिकली भी मेंटली परेशानी के साथ साथ फिजिकली चोट भी आप उसमें खा सकते हैं। आप मेंटली चोट खाए हुए कहीं ना कहीं इसमें दिखाई दे रहे हैं, परेशानियां आपकी बढ़ती दिखाई दे रही हैं। तो आपको घर में रहने की ही इसमें ज़रूरत है। अभी के लिए आप बाहर मत निकलिए, क्योंकि कहीं ना कहीं लग रहा है कि आप आपकी दिक्कतें काफ़ी बढ़ी हुई हैं, काफ़ी कन्फ्यूज़न में, काफ़ी दिक्कत में, काफ़ी परेशानियों में हैं। हो सकता है कि किसी चीज़ को लेकर आपका झगड़ा हुआ है और दिक्कतें आपकी काफ़ी बड़ी हैं। हो सकता है कि किसी की उसमें इतनी ज़्यादा लड़ाई हुई है कि आप फिज़िकली चोट भी खाए हुए हैं। तो आप इसको बंद कीजिए और घर में रहिए। आपको घर में रुकने की, ठहरने की इसमें सलाह दी जाती है, क्योंकि कुछ ये एनर्जीज कुछ दिनों के लिए होती हैं। कुछ दिनों के बाद आपकी एनर्जी फिर से चेंज होगी और फिर आप उससे बातें कर सकते हैं। तो अभी के लिए रुकने की और ठहरने की आपको इसमें सलाह दी जाती है। आप उनसे क्या चाहते हैं? आप कैंसर आपके पार्टनर आपसे क्या चाहते हैं? कहीं ना कहीं आपके पा, पार्टनर आपसे चाहते हैं कि जो हो सकता है कि आपकी वजह से आपने उनका दिल दुखाया है, आपने उनका दिल तोड़ा है, जिससे उनके उनको काफ़ी आघात पहुँचा है, उनके दिल में चोट आई है। तो अभी वो कहीं ना कहीं सोच रहे हैं कि आप मेडिटेशन करें, अभी रुकें, अभी ठहरें, अभी उनसे बातें ना करें। अभी वो चाहते हैं कि अभी सिर्फ और सिर्फ आप रुकें, ठहरें, कंफ्यूजन से बाहर निकलें, परेशानियों से बाहर निकलें, मेडिटेशन करें, भगवान में आस्था लगाएँ, भगवान से प्रार्थना करें कि सब कुछ ठीक हो जाए। जब सब कुछ ठीक हो जाए, आपको लगे कि अब आप मेंटली प्रिपेयर हैं, आप ठीक हो गए हैं, आप उनसे लड़ाई झगड़ा नहीं करने वाले हैं, आप अपने आप को संभाल चुके हैं, तो तभी आप इस रिश्ते को आगे बढ़ाने के बारे में सोच सकते हैं। अभी आपको रुकने की सलाह दी जाती है, ठहरने की सलाह दी जाती है, भगवान में आस्था लगाने की ज़रूरत है। अभी आपको सरेंडर करने की ज़रूरत है, भगवान पर सब कुछ छोड़ने की ज़रूरत है। अभी आप अपने आप को भगवान में से सरेंडर कर दीजिए, भगवान के भरोसे सब कुछ छोड़ दीजिए कि भगवान जी जो भी कुछ आप करेंगे सब अच्छा करेंगे। तो इस भावना के साथ आप भगवान के भरोसे सब कुछ छोड़ दीजिए, आप अपने आप को सरेंडर कर दीजिए और भगवान में आस्था लग, लगाइए, उसमें विश्वास कीजिए, मेडिटेशन कीजिए, प्रेयर कीजिए और अभी आप रुकिए, ठहरिए, सोचिए, समझिए, कंफ्यूजन से बाहर आइए। जो आपने उनको चोटें पहुंचाई हैं, आघात दिए हैं, है, उनको भर जा, जाने दीजिए, तभी आप उनसे इस बारे में बातें कर सकते हैं। अभी के लिए आपको रुकने और ठहरने की सलाह दी जाती है। ये एट ऑफ पेंटिकल्स, तो आपके पार्टनर आपसे क्या चाहते हैं? कहीं ना कहीं कैंसर आप अपने पार्टनर से क्या चाहते हैं? आप चाह रहे हैं कि आपके जो पार्टनर हैं अभी इस रिश्ते के बारे में ना सोचें, अभी वो पहले स्टेबिलिटी के बारे में सोचें। अभी वो पहले स्टेबल हो जाएँ, पहले पैसे के लिए फोकस करें, आर्थिक रूप से अपने आप को संभालें, मजबूत हो जाएँ। जब वो स्टेबल हो जाते हैं तभी प्यार मोहब्बत के बारे में सोचें। कहीं ना कहीं आप बार बार सोच रहे हैं कि जब तक आर्थिक तंगी रहेगी, जब तक परेशानियाँ आती रहेंगी, तो वो आप चाहते हैं, बार बार आप सोच रहे हैं कि पहले आर्थिक तंगी से इस बाहर निकला जाए, इस पर काम किया जाए, पहले स्टेबल हुआ जाए, तभी उस प्यार मोहब्बत के बारे में काम किया जाए। अभी आप बार बार एक ही सोच रहे हैं कि पहले स्टेबल हो और इस पर फोकस किया जाए, इस पे पर स्टेबल हुआ जाए, पैसे बनाए जाए और इस पर फोकस हो, तभी प्यार मोहब्बत के बारे में आगे बात की जाए। तो आप स्टेबल स्टेबिलिटी चाह रहे हैं, इस पर काम करना चाह रहे हैं, एफर्ट लगाना चाह रहे हैं, मेहनत और परिश्रम करना चाह रहे हैं। आप बार बार सोच रहे हैं कि उनके पार्टनर इस इसको सोचें समझें कि पहले स्टेबल होना ज़रूरी है लाइफ में, पहले मेहनत करना ज़रूरी है, एफर्ट लगाना ज़रूरी है, मेरे भावनाओं की कद्र करें, इसे सोचें समझें, पहले स्टेबल हों, मेहनत करें, एफर्ट लगाएं, तब स्टेबल हो जाते हैं तो आगे प्यार मोहब्बत के बारे में सोचें। नाइट ऑफ स्वॉर्ड्स, तो वो आपसे कैंसर आप अपने पार्टनर से क्या चाहते हैं? आप कहीं ना कहीं चाह रहे हैं कि इसमें जल्दबाजी ना की जाए, जोश में होश ना खोया जाए। अगर जोश में होश खोते हैं तो वो अपने साथ साथ सामने वाले को भी दुख पहुंचाते हैं, सामने वाला भी इसमें नुकसान उठा सकता है। वो बार बार चाह रहे हैं कि जोश में होश ना किया जाए, एक्शन लिया जाए, लेकिन समय आने पर एक्शन लिया जाए। अगर बिना समय के जल्दबाजी की गई तो वो सामने वाले को भी नुकसान दे सकते हैं, सामने वाला भी कठिनाई में, परेशानी में आ सकता है। वो फिजिकली खुद भी चोट, अपने आप को भी चोट पहुंचा सकता है और सामने वाले को भी चोट दे सकता है। तो वो सामने सामने वाले को भी समझाना चाहिए, जो लोग बार बार जल्दबाजी करते हैं तो उनको भी समझाना चाहिए कि अभी के लिए रुकिए, ठहरिए, सोचिए, समझिए, जल्दबाजी मत कीजिए, समय आने पर ही इस काम को कीजिए, क्योंकि जल्दबाजी करने से सिर्फ और सिर्फ नुकसान होता है, कोई फ़ायदा नहीं होता। तो अपने आप को भी थोड़ा सा ठहरिए, आपको रुकने की ज़रूरत है और ठहर कर सोच समझ कर आगे कदम बढ़ाइए और स्टेबिलिटी के साथ समय आने पर एक्शन लीजिए। जल्दबाजी करने से खुद को भी नुकसान होगा, सामने वाले को भी नुकसान हो सकता है। तो आप अभी रुकिए, ठहरिए, सोचिए, समझिए और आगे कदम बढ़ाइए।
टू ऑफ स्वॉर्ड्स तो इसमें यूनिवर्स क्या गाइड कर रहे हैं तो इसमें क्या इस रिश्ते का आउटकम आने वाला है। ये यूनिवर्स बता रहे हैं कि आपके पास दो दो सोर्सेज हैं या दो दो आपको अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही हैं तो आपको अभी इसमें सलाह दी जा रही है कि आपको ऐसा रास्ता अभी चुनने की ज़रूरत है जो आपको स्टेबिलिटी की ओर लेकर जा रहा है। तो आपको अभी रुक कर ठहर कर डिसीज़न लेने की ज़रूरत है। अभी आपको फैसला करने की ज़रूरत है कि कौन सा रास्ता आगे स्टेबल करने वाला है। जिस, जिसमें आगे जाकर आपकी लाइफ बनने वाली है, आप स्टेबल होने वाले हैं, आप वो रास्ता चुनिए जो आपका फ्यूचर सिक्योर करने वाला है। जल्दबाजी में मत बहिए, जल्दी हमेशा जो जल्दबाजी होती है वो हमेशा नुकसान करती है। अभी के लिए आपको सोच कर समझ कर आगे बढ़ने की ज़रूरत है। अगर आप सोच समझ कर ठहर कर आगे बढ़ते हैं और डिसीज़न लेते हैं जो तो आगे जाकर फ्यूचर में आपको काफ़ी ग्रोथ मिल सकती है। जल्दबाजी मत कीजिए, रुकिए, ठहरिए, सोचिए, समझिए और आगे कदम बढ़ाइए जो आपको आगे स्टेबिलिटी की ओर लेकर जाएगी, जो आपको अच्छा रिजल्ट दे सकती है। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे फ्रेंड्स। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अच्छे अच्छे कमेंट्स कीजिए, क्योंकि इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है, हेल्प मिलती है। नमस्ते, thank you so much.